Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं निशा। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूं कि अगर आप लगातार कुछ दिनों तक भीगे हुए अंजीर का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर पे क्या-क्या प्रभाव होगा। वीडियो के लास्ट में मैं आपको इसको खाने का सही तरीका और सही मात्रा बताऊंगी, तो ये सब जानने के लिए आप मेरे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। यहाँ पे हम सबसे पहले इसके न्यूट्रिशन वैल्यू की बात करेंगे। अगर हम इसके न्यूट्रिशन वैल्यू की बात करें तो इसमें डाइटरी फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये calcium, iron, potassium, phosphorus, vitamin E, vitamin A, vitamin D, vitamin B twelve, magnesium, vitamin C, omega three fatty acid, omega six fatty acid का गुड सोर्स है। तो ये तो हमने इसके न्यूट्रिशन वैल्यू की बात की। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसके सेवन से हमारे शरीर में होने वाले फ़ायदों के बारे में। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको जल्दी से कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं फ़ायदों के बारे में। अंजीर में काफ़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होता है, जिसकी वजह से ये हमें कई तरह के कैंसर जैसे कि प्रोस्टेट कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर से बचाकर कैंसर सेल की ग्रोथ को ये रोक देता है। साथ में ये हमारे बॉडी को फ्री रेडिकल से बचाकर ब्लड सेल को ये डैमेज होने से रोकता है। ये हमारे हार्ट के लिए भी किसी वरदान से कम नहीं। इसमें phenol, omega three, omega six fatty acid होता है, जो हमारे हार्ट को हेल्दी रखकर हार्ट से जुड़ी बीमारियों को हमसे दूर रखता है और साथ में ये हार्ट अटैक की संभावना को बहुत कम कर देता है। अगर आप डायबिटीज़ के रोगी हैं तो रोज़ इसका सेवन कीजिए। एक रिसर्च के मुताबिक नियमित रूप से अंजीर का सेवन करने से डायबिटीज़ में बहुत फ़ायदा होता है। इसमें पैक्टिन नामक एक घुलनशील फाइबर होता है जो बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है। साथ में इसमें potassium, omega three, omega six fatty acid होता है जो हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में काफ़ी हेल्पफुल है। अगर आप खून की कमी यानी कि अनीमिया से परेशान हैं तो रोज़ अंजीर का सेवन कीजिए। इसमें आयरन, जिंक और फोलेट काफ़ी मात्रा में होता है जो तेज़ी से खून की कमी को दूर करता है। ये हमारे ब्रेन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये ब्रेन पावर को इंक्रीज़ करके स्ट्रेस लेवल को दूर करता है। इसमें कैल्शियम काफ़ी मात्रा में होता है, जिसकी वजह से ये हमारे हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आप नियमित रूप से इसका सेवन कीजिएगा तो आगे जाके आपको जोड़ों की दर्द यानी कि अर्थराइटिस जैसी समस्या नहीं होगी। इसमें फाइबर काफ़ी मात्रा में होने के कारण ये हमारे पेट के लिए बहुत अच्छा होता है। ये डाइजेशन को इम्प्रूव करके कब्ज और गैस जैसी समस्या को हमसे दूर रखता है। ये हमारे आँखों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये आँखों से संबंधित रोगों को हमसे दूर रख के आँखों की रोशनी को ये बढ़ाता है। तो दोस्तों, ये हमने जाना इसके फ़ायदों के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसके सेवन का सही तरीका और सही मात्रा क्या है। अगर आप डोज की बात करें तो एक दिन में आप चार से पाँच अंजीर का सेवन कर सकते हैं। अगर हम इसके खाने का सही तरीका जानें तो आप चार से पाँच अंजीर ले लीजिए और इसको पानी में भिगो के रख लीजिए और पाँच से छः घंटे तक आपको भिगो के रखना है। उसके बाद आप इसको चबा चबा के खा लीजिए, उसके बाद उसका पानी पी लीजिए।
आप इसे दिन में कभी भी इसका सेवन कर सकते हैं और उसके बाद आप आधे घंटे तक कुछ भी मत खाएं। लेकिन अगर आप इसको नाश्ते में खाइएगा तो इसके जो फ़ायदे हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे।
तो दोस्तों आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.